तो UPPCS के द्वारा आज निबंध का प्रश्न पत्र आप सभी का जो है, जो UPPCS मेंस है उसका संपादित हुआ। देखिए, जो UPPCS में सिलेबस है निबंध को लेकर के, एक बार पहले हम पैटर्न और सिलेबस को समझ लेते हैं कि अल्टीमेट सिलेबस क्या है और फिर निबंध कैसे आते हैं। देखो, निबंध बहुत सारे बच्चों को ये लगता है कि आप लोग रातों रात सीख जाओगे, आपने एग्जाम हॉल पे गए और निबंध सीख गए, ऐसे नहीं होता है। या फिर आपको लगता है कि एग्जाम के एक महीने पहले देख लेंगे। सबसे उपेक्षित सब्जेक्ट निबंध ही है। आमतौर पे बच्चे निबंध की प्रैक्टिस नहीं करते हैं। और ये लोग, आप लोग यदि देख रहे हो, मैं मेंस आंसर राइटिंग की क्लास चलाता हूँ, ias और UPPCS को लेकर रेगुलर मेंस आंसर राइटिंग करवाता हूँ। मैं इस समय निबंध की क्लास ही आप लोगों की ले रहा हूँ। जब से आपका यूपीएससी का भी मेंस हुआ था और यूपीएससी के मेंस में मैंने निबंध का पेपर डिस्कस किया था, मैंने उसमें बताया था, क्योंकि यूपीएससी के निबंध बिल्कुल अलग होते हैं और उसमें अमूर्त निबंध समझ ही नहीं आते हैं कि अच्छा ये कह क्या रहा है। UPPCS में तो बहुत स्पष्ट है, क्लियर है कि अच्छा ये इस टॉपिक से जुड़ा होगा आपका, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक बार थोड़ा सा आपका जो सिलेबस है, मैं एक बार सिलेबस में चलूंगा और आपके निबंध को समझने का प्रयास करूंगा कि ओवरऑल आपका निबंध का सिलेबस क्या कहता है। तो UPPCS में निबंध को लेकर अभी वही ढर्रा है, वही पैटर्न है, है ना, वो रूप देखने को नहीं मिलता है जो हमें देखने को आपके आयोगों में दिखता है, खासकर UPPCS और यूपीएससी में, है ना। UPPCS का ये आपका निबंध का पैटर्न है, एक बार पहले देख लो आप लोग, सभी लोगों को दिख रहा है। ये आपके देखे जो निबंध के तीन खंड होते हैं, आपके तीन खंडों में निबंध पूछा जाता है, खंड ए, खंड बी और खंड सी, यानी का खा गा, तीन खंडों में बटा होता है और इसमें से आपको 700 शब्दों में लिखना होता है। अब यहाँ पे एक चीज समझिएगा, मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि ये सबसे ज्यादा उपेक्षित होता है, क्योंकि बच्चे लास्ट मोमेंट पे सोचते हैं कि निबंध बड़ा आसान है लिख लेंगे, इतना आसान नहीं होता है। बट समान अध्ययन के प्रश्न पत्रों की अपेक्षा में देखें तो समान अध्ययन में UPPCS में लगभग 3250 शब्द लिखने होते हैं एक प्रश्न पत्र में। समान अध्ययन प्रथम प्रश्न पत्र में भी देखेंगे, यदि मैं सारे देखूं तो लगभग 3250 शब्द लिखना होता है। और यदि हम निबंध की बात करें तो यहाँ पे 2100 शब्द लिखना होता है। शब्द सीमा बहुत इंपॉर्टेंट है। तीनों निबंधों को जोड़ दीजिए तो 700 का एक लिखना है, इसमें से 700 शब्द, इसमें से 700 शब्द और इसमें से 700 शब्द, ठीक है। तो देखा जाए तो आपका 2100 शब्दों में आपको निबंध लिखना है। निबंध आपके तीन खंडों में विभाजित है। देखिए साहित्य, देखिए तीन खंडों में टॉपिक स्पष्ट कर दिया गया है कि इन्हीं टॉपिक से निबंध आएगा। यूपीएससी में यह नहीं होता है। यूपीएससी में तो आयोग को जो मर्जी होगी वो आपसे पूछेगा, है ना। लेकिन आमतौर पे इन्वायरमेंट से या इकोनॉमी से जोड़ करके निबंध आ ही जाता है, अंतर्राष्ट्रीय संबंध से जोड़कर निबंध आ ही जाता है, लेकिन दर्शन शास्त्र से, फिलोसफी से बहुत सारे निबंध आते हैं। कथन पूछ लेता सीधा सीधा तो बड़ा जटिल हो जाता है।
जिन बच्चों को निबंध से जुड़ी हुई कोई भी चिंता है, कोई भी समस्या है, आप लोग निबंध नहीं समझ पाते, बिल्कुल घबराइए मत। मैं निबंध की आपकी बेसिक क्लासेस इस समय स्टार्ट कर चुका हूं आंसर राइटिंग की क्लास में, और azad ias academy में वो सारे वीडियो पब्लिश होंगे। UPPCS में भी मैं आपको वीडियो पब्लिश कराऊंगा निबंध को लेकर के, जिसमें आपको निबंध समझ में आए। देखिए, किसी भी निबंध के तीन भाग होते हैं। मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पे ग्लिम्स दे दूं, फिर इसके बाद मैं आपके निबंध पे आ जाऊंगा, ताकि थोड़ा सा आपको कॉन्फिडेंस आ जाए कि लिखते कैसे हैं। निबंध के तीन भाग होते हैं, आप सब जानते हैं। आमतौर पे निबंध को सभी ये कहते हैं कि बंधन रहित रचना है, लेकिन ऐसा नहीं है। निबंध में भी आपको नियमित एक तरीके से, आपको एक नियमबद्ध तरीके से लिखना होता है, एक सटीक गद्य रचना के तौर पे, जहां पे नियमबद्ध है। आपको पहले प्रस्तावना लिखना है, फिर मेन बॉडी लिखना है और इसके बाद उपसंहार लिखना है। जब भी आप प्रस्तावना लिखते हैं तो प्रस्तावना ऐसी लिखनी चाहिए आपको जिसमें वो उत्सुकता पैदा करे, जिज्ञासा पैदा करे, जिसमें पढ़ने के बाद पाठक को यह लगे कि आगे कुछ सीखने को मिलेगा, कुछ जो है रोमांचकारी हो। तो जब आप कोई भी प्रस्तावना लिखते हैं ना, तो उस प्रस्तावना को उत्सुकता भरा हुआ लिखें। अब प्रस्तावना कैसे लिखते हैं, इस पे मैं सेपरेट सेशन लूंगा, ये एक दिन में मैं नहीं सिखाऊंगा आपको, कम से कम दो तीन सेशन लेकर के प्रस्तावना प्रस्तावना ही सिखाऊंगा। आज यदि आप में से कुछ बच्चे मेंस आंसर राइटिंग की क्लास में रहे होंगे तो मैंने ब्रेन स्टॉर्मिंग सिखाई है कि कैसे सोचा जाता है, किसी एक टॉपिक को लेकर कैसे आपको सोचना है, ब्रेन स्टॉर्मिंग आपको कैसे करना है। आज की क्लास में मैंने बहुत अच्छे से समझाया है। अभी एक दो प्रैक्टिस और करवाऊंगा ब्रेन स्टॉर्मिंग की। इससे क्या होगा, एटलीस्ट आपको सोचना आ जाएगा, सिनॉप्सिस क्रिएट करना आ जाएगा। बहुत आसान है, मतलब बस ये कि प्रैक्टिस और अभ्यास कितना किया है आपने। तो कुछ मैं ऐसी तकनीकी बता रहा हूं आंसर राइटिंग की क्लास में, जो आपकी आंसर राइटिंग की क्लास सुबह साढ़े दस बजे होती है। जो बच्चे जुड़ रहे हैं, जो नहीं जुड़ रहे हैं, आप लोग एक बार जाके देखिए, वहां पे जो वीडियोज हैं सारे अपलोड हैं। आजाद ग्रुप लाइव चैनल जो आप लोगों का है, आजाद ग्रुप लाइव चैनल पे मेंस आंसर राइटिंग की क्लास ले रहा हूं। सामान्य अध्ययन के सारे प्रश्न पत्र मैंने उसके आंसर राइटिंग करवाए, अभी तक इथिक्स के चल रहे थे, केस स्टडी भी मैंने करवाए हैं और अभी निबंध चल रहा है आपका, निबंध भी अभी कंप्लीट हो जाएगा। और ias और UPPCS दोनों को ध्यान में रख करके मैं चला रहा हूं पूरा का पूरा प्रोग्राम। खत्म होने की कगार पे है, आप लोग एक बार जरूर देख लीजिएगा, आप लोगों से आग्रह है। तो प्रस्तावना ऐसी होनी चाहिए जो जिज्ञासा पैदा करे, जो उत्सुकता पैदा करे। फिर इसके बाद मेन बॉडी का हिस्सा आता है। मेन बॉडी में मतलब आपको सभी आयामों को लिखना होता है, है ना, सभी आयाम, चाहे वो किसी भी विषय वस्तु के सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, उसका कितना जुड़ाव, जितना आप जोड़ सकते हैं उसको उदाहरण के साथ, अपने खुद के अनुभवों के साथ, है ना, जितनी मौलिकता आप उसकी बना के रखेंगे, है ना, तो अपने अनुभवों को जितना जोड़ पाएंगे, एग्जाम्पल्स को जोड़ पाएंगे, सभी विषयों के साथ उसका जुड़ाव कर पाएंगे, ठीक है। तो मध्य भाग जो मेन बॉडी होता है उसमें उससे जुड़े हुए सभी आयामों को आप लिखते हैं, ठीक है। इसके बाद तीसरा पार्ट होता है उपसंहार। उपसंहार क्या होता है, जो भी आपका टॉपिक पूछा जाएगा आपका निबंध में, उसको लेकर के आपको जब उपसंहार लिखना है तो उपसंहार थोड़ा सकारात्मक होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए, थोड़ा सृजनात्मक होना चाहिए। आप जब उसमें उपसंहार में किसी भी समस्या का समाधान देते हैं तो समाधान देते समय आपको खुद के खुद खुद ही तो आप सोचते हैं ना उसको, तो आपकी सृजनात्मकता दिखनी चाहिए, रचनात्मकता दिखनी चाहिए, थोड़ा सा फ्यूचरिस्टिक अप्रोच आपका होना चाहिए, भविष्योन्मुखी आप जो है अप्रोच से लिखना चाहिए आपको। और जब भी आप कभी भी उपसंहार लिखते हैं तो उपसंहार को चाहिए में कि ऐसा करना चाहिए, ऐसा आपको चाहिए के जो है फॉर्म में आपको उसको लिखना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, ऐसा होगा, संदेशोन्मुखी होना चाहिए, उसमें संदेश देते हुए आप लिखना चाहिए, आशावादी दृष्टिकोण आपका वहां पे दिखना चाहिए। तो प्रस्तावना उत्सुकता और जिज्ञासा पैदा करने वाली होती है, मध्य भाग में सभी आयामों को लिखना होता है और उपसंहार आपका आशावादी दृष्टिकोण या फिर सकारात्मक दृष्टिकोण के साथ लिखा जाता है। यदि आप तीन पक्षों को अच्छे से समन्वित कर लेते हैं तो बहुत ज्यादा शब्द नहीं है, सात सौ शब्दों में लिखना होता है, आप आसानी से लिख सकते हैं। मैंने आपको, आप यदि आप में से कुछ बच्चे जो अभी UPSC का हुआ था, ias एग्जाम का हुआ था, उसके निबंध के डिस्कशन में यदि थे आप सभी, आप में से यदि कुछ लोग निबंध के डिस्कशन में हो तो एक बार मुझे जरूर बताएं, आप में से रहे हैं क्या कुछ बच्चे निबंध के डिस्कशन में? जो निबंध का भी डिस्कशन चल रहा है या निबंध की क्लास में ले रहा हूं, नहीं है तो जाइए सीखिए, वहां पे तरीका बता रहा हूं, पद्धति बता रहा हूं आपको। अभी शुरुआत में दो तीन क्लासेस हो गई हैं और उसके वीडियोज जो है वो आपके azad ias academy में पब्लिश करवाऊंगा। अभी वो आजाद ग्रुप लाइव चैनल पे उप-, उपस्थित हैं, वो सारे videos Azad group live channel पे लाइव क्लासेस हैं, वो आंसर राइटिंग की जो आपकी होती है, तो उनको देखिए, उससे निबंध आप सीख जाएंगे। निबंध ऐसा नहीं होगा कि अचानक से आपको सपना आएगा और निबंध सीख जाएंगे, अचानक से कोई भी कुछ भी नहीं सीखता है, तो अचानक से नहीं सीखेंगे, आपको अभी से प्रयास करना पड़ेगा, अभी से मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है। तो चलिए मैं जो आपके निबंध पूछे गए हैं उनके बारे में बता देता हूं। देखो यहाँ पे आयोग ने स्पष्ट कर रखा कि हम ये टॉपिक हमने बता दिया, इन्हीं टॉपिकों में से हम आपसे पूछेंगे। तो एक तो आपका देखिए साहित्य से है, साहित्य और संस्कृति से कह रहे हैं निबंध आएगा। फिर एक कह रहे हैं सामाजिक क्षेत्र से निबंध आएगा, एक राजनीतिक क्षेत्र से निबंध आएगा, ठीक है। तो एक साहित्य संस्कृति, एक सामाजिक क्षेत्र, एक राजनीतिक क्षेत्र। अब यहां पे मैं निबंध हल कराने बैठ जाऊंगा तो लग जाएगा तीन घंटे, कम से कम तीन घंटे लग जाएगा। मैं निबंध की क्लास में इसमें से एक निबंध लेकर के जो इस बार पूछा गया है मैं आपके हल करा दूंगा, आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए, मैं आपके निबंध हल करा दूंगा, आपको आइडिया लग जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। पर पहले सीखिए, टेक्निक सीखिए कि कैसे निबंध लिखते हैं, निबंध के प्रस्तावना में क्या होना चाहिए, प्रस्तावना कितने प्रकार से लिखी जा सकती है, प्रस्तावना में कौन-कौन से पक्ष आपको जोड़ना है, कौन-कौन से शब्दों को आपको जोड़ना है, हर एक चीज वहां पे मैं लेकर के चलूंगा, ठीक है। आपका काम भी होना चाहिए कि आप भी थोड़ा सा उसी गति से, उसी जोश से उस पर लगे।
इसके बाद खंड खा जो आपका है, इसमें विज्ञान एवं पर्यावरण और प्रौद्योगिकी से जुड़ा हुआ एक निबंध आता है, एक आर्थिक क्षेत्र से निबंध आता है, एक कृषि उद्योग और व्यापार से निबंध आता है। ठीक है, विज्ञान, पर्यावरण और प्रौद्योगिकी से निबंध, यानी साइंस, टेक, एनवायरमेंट, और ये आपका एक पूछ सकता है एक इकोनॉमी से, कृषि उद्योग से। अब आपको मतलब पहले से देखो आपको पता है कि अच्छा इस पर्टिकुलर टॉपिक से आएगा तो आपको तैयार कर लेना चाहिए था, है ना, और उसी के हिसाब से कर सकते थे। और ये तीसरा खंड गा में इनमें से एक करना है। खंड गा में राष्ट्रीय अंतरराष्ट्रीय घटनाक्रम करंट अफेयर से पूछा जाएगा, प्राकृतिक आपदा डिजास्टर मैनेजमेंट से पूछा जाएगा और राष्ट्रीय विकास योजना और परियोजनाओं से पूछा जाएगा। ठीक है, ये तो आपका सिलेबस है, ये तो आपका पाठ्यक्रम है। अब निबंध क्या होता है, कैसे लिखा जाता है, ये सब कुछ क्लासेस में मैं बता रहा हूं। पिछले दो तीन चार दिनों से मैंने आपको बिल्कुल नए तरीके से अद्यतन पाठ्यक्रम के तौर पे, देखिए यूपीएससी में हमने जो कुछ पढ़ाया है उसी से क्वेश्चन आए हैं। इथिक्स में लगभग 90% जो मैंने क्लास नोट्स आप जाके देखिएगा आपको मिल जाएगा। मैंने जो आधारभूत क्लासेस देखी उसी से आपको कम से कम 40% क्वेश्चन दिख जाएंगे। तो जो पढ़ा रहा हूं मैं उसी से ही चीजें आ रही हैं, बस थोड़ा सा सोचने की, चिंतन करने की, क्वेश्चन को फ्रेम करने की, इसकी आपको आवश्यकता है। तो अब देखिए ये आपका पहला साहित्य से, जैसे आयोग ने कहा कि साहित्य से पूछा जाएगा, तो ये साहित्य जो है आपका ये उत्कृष्ट साहित्य के नए मानक, तो ये आपका कला सा, साहित्य से यदि आपने तैयार कर रखा, साहित्य समाज का दर्पण है, जैसे इस बार आया भी था इसमें कि जो है यूपीएससी में भी आया था कि जो कवि होते हैं वो समाज में एक तरीके से क्या होते हैं, मान्यता प्राप्त नहीं होते हैं, एक तरीके से अनौपचारिक रूप से विधि निर्माता के तौर पे होते हैं, है ना। तो मतलब कोई भी पूछ ले आप उसमें साहित्य के बारे में लिखेंगे तो आसानी से इसको लिखा जा सकता था। एक कह रहा है द्विखंडी व्यक्तित्व में बटी नारी, है ना। आमतौर पे देखिए कहीं ना कहीं पे आपको पता है कि जो अब ये आपका समाज से जुड़ा हुआ है, सामाजिक मुद्दा है, महिलाओं से जुड़ा हुआ जो मुद्दा है उससे जुड़ा हुआ आपका निबंध है। आपको पता है कि जो महिलाएं हैं उनका जीवन जो है कहीं ना कहीं पे निश्चित तौर पे आप देखें समाजीकरण जिस तरीके से किया गया है और जो वर्तमान में आज भी लैंगिक विभेद और विभिन्न समस्याओं से महिलाएं जूझ रही हैं, तो जिस तरीके से आप देखेंगे कि एक तो उनकी घर में भूमिका है, दूसरा वो दो घरों से जुड़ करके रखती हैं, शादी के बाद विवाह के बाद उनको दूसरे परिवार में जाना है, मां की एक भूमिका में रहती हैं, बहन की भूमिका में रहती हैं, मतलब एक पर्टिकुलर कई सारे भूमिकाओं को निर्वहन करती हैं और कई परिवारों को जोड़ती, परिवार का सृजन भी करना है, पालन पोषण भी करना है, कामकाजी महिलाओं को लेकर के भी आज मुद्दा चल रहा है और महिला सशक्तिकरण से जुड़े हुए जो टॉपिक है, लैंगिक विभेद से, सब मैंने इथिक्स में पढ़ाए डिटेल से।
तो आपने यदि कर रखा है तो आप इजीली इसको भी लिख सकते हैं कि महिलाओं की जो डबल पर्सनालिटी को लेकर के है कि द्विखंडी व्यक्तित्व में बटी नारी, तो इसको कई पक्षों को, आयामों को जोड़ करके लिख सकते हैं। इसका ऐसे मैं आपको लिखवाऊंगा, उत्तर लेखन कराऊंगा। तो ये आपका समाज से जुड़ा हुआ महिला सशक्तिकरण से। इसके बाद ये आपका बेरोजगारी निवारण में शिक्षा की भूमिका, ये भी आप आसानी से लिख सकते हैं कि किस तरीके से एजुकेशन ही एकमात्र माध्यम है जिसके माध्यम से आप देश में बेरोजगारी को दूर कर सकते हैं। ठीक है, तो इन तीनों में से कोई भी एक आप लिखने की स्थिति में हो सकते हैं यदि आपने तैयार किया है। बहुत कठिन नहीं है, 700 शब्द लिखे जा सकते हैं। लेकिन इसके लिए मैं जो पद्धति आपको थिंकिंग प्रोसेस दिखा रहा हूं, कल आप क्लास में जुड़िएगा, जो आज की क्लास हुई थी इसको जरूर देख लीजिएगा। आज की क्लास में मैंने आपको सोचना सिखाया है, कैसे ब्रेनस्टॉर्मिंग कहते हैं, कैसे कोई भी टॉपिक को उठाकर उससे 10, 15, 20 पॉइंट आप बना सकते हैं, वो चीज जरूर सीखना है आपको। ये अभ्यास से आएगा और एक बार ब्रेनस्टॉर्मिंग करना सीख लेंगे तो निबंध आपको कठिन नहीं लगेगा, ये टॉपिक आप बना ले जाएंगे। ठीक है, इसके बाद दूसरा आपका निबंध जो है, ये बहुत इस बार के निबंध बहुत कठिन नहीं आए हैं, आसान ही है। दूसरा विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी पर्यावरण प्रदूषण से जो था आपका, तो पर्यावरण प्रदूषण का स्रोत कह रहा है कि लगातार हम क्या कर रहे हैं, औद्योगिकरण का अंधानुकरण कर रहे हैं, है ना, बहुत तेजी से औद्योगिकरण कर रहे हैं। इससे जो है हम सतत विकास को ध्यान में नहीं रख रहे हैं, जिससे पर्यावरण आपका क्या हो रहा है, डिस्ट्रॉय हो रहा है, पर्यावरण प्रदूषण का बहुत महत्वपूर्ण कारक बनकर के निकल रहा है। तो अंध औद्योगिकरण यानी कि blind industrialisation is source of environmental pollution. तो आप पर्यावरण प्रदूषण के लिए औद्योगिकरण किस तरीके से जिम्मेदार है आप सभी जानते होंगे, है ना, किस तरीके से जो है जो औद्योगिक कचरा है और उसके माध्यम से जल जल प्रदूषण, मृदा प्रदूषण और आपका वायु प्रदूषण, किस तरीके से हानिकारक गैसें जो हैं आप, और दूसरा जो जंगल फॉर जंगल काटे जा रहे हैं औद्योगिकरण के लिए, जो भूमि की उपलब्धता को लेकर के, तो कई कारण है। आप बहुत अच्छे से इसको भी 700 शब्दों में लिख सकते हैं। इसके बाद आपका एग्रीकल्चर को लेकर के एक निबंध पूछा जाता है, तो भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि की भूमिका, मतलब एवरग्रीन टॉपिक है, एग्रीकल्चर को लेकर के लिख सकते हैं आप कि किस तरीके से, आपको पता है भारत एक कृषि प्रधान अर्थव्यवस्था वाला देश है, यहाँ पे जो है आज भी बड़े स्तर पे रोजगार आपका एग्रीकल्चर पे ही अवेलेबल है, है ना, कृषि पर ही लोग जो है पूरी तरीके से क्या है, निर्भर हैं। तो भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि की भूमिका, contribution of agriculture in the Indian economy लिख सकते हैं, बहुत दिक्कत नहीं है। बढ़ती क्षेत्रीयता और राष्ट्रीय एकता, जिस तरीके से क्षेत्रीय भावनाओं का उदय हो रहा है, आप देख रहे हैं भारत में जो राज्य हैं, है ना, राज्यों में भी तो राष्ट्रीय एकता में जो क्षेत्रीय पार्टियां बहुत सारी बन रही हैं या क्षेत्रीय बहुत सारे गुट बन रहे हैं, संगठन बन रहे हैं, राज्यों का गठन भी भाषा के आधार पर हुआ है, राज्यों के अंदर भी जो है विभिन्न प्रकार की पार्टियां और एक सांस्कृतिक कल्चर और दृष्टिकोण को लेकर के भी हम देख रहे हैं। दक्षिण भारत के राज्यों का कल्चर अलग है, नॉर्थ ईस्ट के स्टेट का कल्चर अलग है, पर्वतीय राज्यों का कल्चर अलग है। तो हमारे देश में जाति आधार पे, भाषा के आधार पे, जो है हमारे देश में धर्म के आधार पे, विभिन्न आधारों पे, संस्कृति के आधार पे विविधता है, क्षेत्रीयता की भावना लगातार बढ़ भी रही है और उसमें राष्ट्रीय एकता को किस तरीके से जोड़ के रखेंगे, तो जिस तरीके से आपकी क्षेत्रीयता बढ़ रही है, रीजनलिटी बढ़ रही है, उसी हिसाब से नेशनल यूनिटी को लेकर के भी आपको ये आप भी इस पे इसमें भी एक लिख सकते थे। यदि मैं कहूं तो ये वाला बहुत एवरग्रीन टॉपिक था, बहुत ज्यादा लोगों ने लिखा होगा अर्थव्यवस्था में कृषि की भूमिका को, या फिर ये पर्यावरण प्रदूषण पे लिख सकते थे, या फिर आप तीसरे पॉइंट को भी उठा सकते थे, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अभी मैं आप लोगों के कमेंट लूंगा, यदि आपको किसी तरीके के कमेंट है तो मैं आपको समझा दूंगा, टेंशन मत लीजिए। इसके बाद आपका तीसरा जो खंड है, देखिए पहले खंड से भी कोई एक कर सकते थे, जनधन योजना से पूछा गया है, प्रधानमंत्री जनधन योजना, जयम त्रयी, पहल योजना, ये सब एक साथ इंटीग्रेटेड होकर के, ये आपको पता है 2014 में योजना प्रारंभ की गई थी, तो इससे निबंध आप लिख सकते हैं। जल संरक्षण के लिए नदी संयोजन आज की मांग है, ठीक है, तो जल संरक्षण से क्वेश्चन पूछा गया है आपका यहाँ पे, ठीक है। वाटर जो है इस पे काफी ज्यादा लगातार काम भी चल रहा है और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद दूरदर्शन अब संस्कृतिकरण की अगुवाई कर रहा है, टेलीविजन जो है क्या कर रहा है, बैड कल्चर को लेकर के चल रहा है, अब संस्कृतिकरण कर रहा है, तो किस तरीके से दूरदर्शन के नकारात्मक प्रभाव हैं, किस तरीके से समाज में जो है लगातार जिस तरीके से दूरदर्शन के साथ साथ सोशल मीडिया का भी एक बड़ा योगदान है, तो ये भी आपको इस पे भी आप सोच सकते थे, लिखने योग्य ये भी था। तो ये ओवरऑल मतलब जितने भी आए हैं इस बार के एसे, ये लिखे जा सकते थे। और देखिए जो एसे की क्लासेस मैं ले रहा हूं उसमें मैं आपको लिखने की योग्यता ही विकसित कर रहा हूं। मैं आपको वहां पे समझाने का प्रयास करूंगा कि कैसे विषय वस्तु से आप जुड़े रहें, जो भी आप लेखन करें, जो भी आप टॉपिक उठाएं, जो भी विषय वस्तु लें, उसके मुख्य विषय का को आप समझते हुए आप उसके विभिन्न पक्षों को विभिन्न पक्षों को आप स्पष्ट कर पाएं और उस विषय पर ही बने रहें, मतलब विषय पे उस विषय की प्रासंगिकता से जुड़ करके ही लिखें। तो ये सब चीजें मैं आपको सिखाऊंगा, कैसे आपको भावात्मक पक्षों को डालना है, कैसे सृजनात्मक पक्षों को डालना है, अतिवादी दृष्टिकोण से आपको कैसे बचना है, समाधान, उपाय और निदान और रचनात्मकता को कैसे आपको लिखना है, ये सब चीजें आपको समझना है। मतलब एक तरीके से रचनात्मक तरीके से जो आपकी मौलिकता है उसको आपको ध्यान में रखना है। आपका रवैया पूरे निबंध में कैसे पॉजिटिव रहे, कैसे पूरा का पूरा निबंध एक दूसरे से जुड़ा रहे, है ना, ऐसा ना रहे कि आप व्यर्थ के विचारों को लिखें। बार बार बहुत बड़ी गलती ये बच्चे करते हैं कि एक ही विचार को बार बार रिपीट करते रहते हैं, एक ही बात को बार बार लिखते रहते हैं। निर्धारित शब्द सीमा के अंतर्गत कैसे लिखें, ये सारी चीजें निबंध की जो डिटेल क्लासेस आपकी अभी चल रही हैं उन क्लासेस में आप जुड़िए, आप वहां पे सोचेंगे भी और उसके वीडियोज में आपको azad ias academy में जल्दी उपलब्ध करा दूंगा सारे के सारे। बाकी अभी लाइव क्लासेस में आप जुड़ जाइए, लाइव क्लासेस आपकी आजाद ग्रुप लाइव चैनल पे चल रही हैं।
ठीक है, तो ये तो आपका नॉर्मली आप समझे कि यदि आपने टॉपिक तैयार भी कर लिए पहले से कि अच्छा चलो पर्यावरण पे मैं तैयार कर लेता हूं, तो कॉमन पॉइंट यहां पे डाल सकते हैं। एग्रीकल्चर पे तैयार करके जाएंगे तो आप इनमें से कोई भी एक लिख सकते हैं। ओवरऑल आप जितने भी आए हैं तो इस बार लिखने की स्थिति में थे। निबंध का पेपर देखा जाए तो ओवरऑल बहुत आसान आया है। इस बार UPSC का पेपर भी ठीक था और इस बार जो है यूपीपीसीएस का पेपर भी ठीक था, बहुत कठिन नहीं था पेपर। ठीक है, तो निबंध बेटा मैं पढ़ा रहा हूं। तरुन्नुम कादरी जी आप मेंस वाली क्लास में बेटा जुड़िए, आप तो मेंस की क्लास में रहती थी, अभी मैं निबंध करवा रहा हूं वहां पे, आप उसमें समझ लीजिए। फिर डिटेल क्लासेस भी मैं निबंध को लेकर एक सेपरेट बैच भी लेकर के आऊंगा, वो भी आपके लिए होगा, आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए। निबंध के लिए एक सेपरेट बैच भी हम लेकर के आएंगे, तो उसमें मैं फिर बहुत डिटेल से कराऊंगा, बट अभी मैं निबंध जितना समझा रहा हूं यदि उतनी क्लासेस भी कर लोगे तो भी हो जाएगा। ठीक है शुभम जी बिल्कुल, मैं ये पेपर आपको आजाद ias academy के टेलीग्राम चैनल में और UPPSC academy के टेलीग्राम चैनल पे उपलब्ध करा दूंगा। तो एक तो देखो ये वाला पेपर था आपका, दूसरा आपका हिंदी का पेपर हुआ था। देखो निबंध ये लिखने योग्य थे, मतलब लिख सकते थे आप लोग, ठीक है। इसके बाद हिंदी का पेपर भी थोड़ा सा, इसको भी एक इंपॉर्टेंट पेपर के तौर पे है आपका हिंदी।